अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, सबसे पहले जो खबर आ रही, cleaning company face possible loss due to fuel subsidy removal. साथियों, क्लीनिंग कंपनी के जो कॉन्ट्रैक्टर है कुवैत म्यूनसिपैलिटी, तो उनका कहना है कि यदि हम लोगों का जो कुवैत नेशनल पेट्रोलियम कंप्लेन किया गया है कि यदि हम लोग का फ्यूल सब्सिडी को यदि हटा दिया जाएगा तो हम लोगों को इससे काफ़ी ज़्यादा नुकसान होगा। तो दोस्तों, ये जो कुवैत स्टार्टिंग फ्रॉम ग्यारह अक्टूबर 2019 तो स्टेट ऑफ कुवैत जो प्राइवेटाइजेशन किया गया था, जिसके बाद वहाँ पे लगातार लोगों को वहाँ सब्सिडी वहाँ पे वहाँ पे काम करने वालों को दिया जा रहा है। पर दोस्तों, यदि इसे फिर से दोबारा हटा दिया जाता है तो उन लोगों का कहना है कि हम लोगों का नुकसान काफ़ी ज़्यादा होगा, इसे नहीं हटाया जाए। अगली जो खबर साथियों आ रही, Indian envoy do not book ticket until thing become clear. साथियों, इंडियन एम्बेसी एम्बेसडर जो कुवैत है सीबी जॉर्ज, उनका कहना है कि वहां पे एक ओपन हाउस वर्चुअल मीटिंग रखी गई थी। मीटिंग के दौरान दोस्तों उनका कहना है कि जब तक कुवैत गवर्नमेंट कोई भी फैसला नहीं ले ले तब तक आप लोग को टिकट बुक नहीं करना है। दोस्तों, ये बताना चाहूँगा कोविशील्ड जो है वो अप्रूव कर दिया गया है, जो, जो कि सेम एस्ट्राजेनेका का ही वो एक तरह का पार्ट है। तो इंडियन एम्बेसी का ये कहना है कि जब तक क्लियर नहीं हो जाए तब तक इंडियन लोगों को, इंडियन लोग आप कोई भी वर्कर आप टिकट के लिए बुकिंग नहीं कीजिए, नहीं तो हो सकता है फिर से कोई फेरबदल किया जाएगा या तो फिर कोई नई नियम लागू किया जाएगा जिसके वजह से हो सकता है आपका टिकट का पैसा फंस भी सकता है या बर्बाद भी हो सकता है। तो उनका ये कहना है कि जब तक कोई अच्छा कोई खबर नहीं आ जाता है तब तक आप लोग टिकट बुक मत कीजिए, कुछ दिन वेट कीजिए ताकि आप लोगों को आगे चल के कोई प्रॉब्लम ना हो। अगली जो अपडेट आ रही है, UN health Kuwait effort combating human trafficking. दोस्तों, यूएन ऑफिस की तरफ से बताया गया है कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग दोस्तों लगातार वहाँ जो कुवैत में जो होता आ रहा है, इस पर काफ़ी वहाँ पे यूएन के हेल्थ की तरफ से काफ़ी वहाँ पे मदद की गया किया गया है, क्योंकि दोस्तों वहाँ पे मानव तस्करी जो है वहाँ कुवैत में काफ़ी ज़्यादा होता है। लोग क्या करते हैं वहाँ पे वहाँ पे नक, फर्जी वीज़ा या फिर ज़्यादा पैसा लेके वीज़ा देना या फिर वहाँ वहाँ पे कुवैत में बुलाकर कोई कोई सा भी काम करवाना, इस तरह का काम दोस्तों कुवैत में काफ़ी ज़्यादा किया जाता है। तो दोस्तों इस पर काफ़ी वहाँ पे कंट्रोल करने की बात कही गई है। अब साथियों बात कर लेते कोविड नाइन्टीन ताज़ा अपडेट के बारे में, तो वहाँ की ताज़ा हालात क्या है। तो नया जांच वहाँ पे हुआ है तेरह हज़ार एक सौ चालीस, टोटल वहाँ पे तैंतीस लाख इक्यानवे हज़ार पाँच सौ आठ लोगों का जांच किया जा चुका है। न्यू रिकवरी के बारे में बात करें तो बारह सौ इक्यावन लोग ठीक हो चुके हैं। चौबीस घंटा में सॉरी टोटल वहाँ पे तीन लाख बिरासी हज़ार आठ सौ छब्बीस अब तक ठीक हो चुके हैं। नया केस सिर्फ सात सौ छियासठ आया है। टोटल तीन लाख संतानवे हज़ार अंठानवे केस अब तक आ चुका है। चौबीस घंटा में पाँच लोगों की मौत हो चुकी है। टोटल तेईस सौ चौबीस लोग अब तक कोविड से वहाँ पे मर चुके हैं। आईसीयू में तीन सौ सात लोग हैं दोस्तों, और कोविड वार्ड में जो है वो नौ सौ तिरासी है। नया केसेस आने की परसेंटेज पाँच पाँच पॉइंट तिरासी है, ठीक होने का छियानवे पॉइंट इकतालीस है। और दोस्तों अच्छी खबर यह है कि एक्टिव केस सिर्फ ग्यारह हज़ार पाँच सौ अंठावन ही बचा है। दोस्तों बताना चाहूँगा आपको कुवैत में जो है लगातार केसेस गिरता जा रहा है, केसेस कम आ रहे हैं और ठीक होने की संख्या बढ़ती जा रही है। तो दोस्तों मान के चलिए कुवैत में एक अच्छा संकेत मिल रहा है।
अगली खबर साथियों जो है Nepali dies in road accident. साथियों नेपा, एक नेपाली जो था होम डिलीवरी सर्विस करता था, जो कि वो उसकी मौत हो गई है। मोटरसाइकिल से दोस्तों वो जा रहा था, जिसके बाद एक गाड़ी से कोलाइजन हुआ यानी टक्कर हुई, जिसके बाद वहां पे एक मौके पे ही उनकी मौत हो गई। दोस्तों ये रुमथैया एरिया की एक घटना है। फिलहाल दोस्तों हम वहाँ पे मेडिकल टीम पहुंची और एम्बुलेंस के द्वारा फॉरेंसिक डिपार्टमेंट को उसे भेज दिया गया। फिलहाल उसकी वहाँ पर जाँच पड़ताल चल रही है। इस पर कोई नई अपडेट आएगी तो मैं आप तक शेयर जरूर करूंगा। फिलहाल दोस्तों ये क्लियर कह दिया गया कि वो नेपाली शख्स का मौत हो चुका है, ये रहने वाला नेपाल का है। तो ये कुछ अपडेट थी साथियों जो कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दे, दोस्तों साथ शेयर कर दे ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथियों नेक्स्ट वीडियो पे। अल्लाह हाफिज़।